नमस्कार दोस्तों, आज हम बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाने वाले हैं जो सबको पसंद आती है, मटन रस्सा और मटन सुक्का बनाने वाले हैं। महाराष्ट्र में कोल्हापुरी मटन रस्सा बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है। यह खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। इसमें नारियल और तिल का उपयोग किया जाता है। वहाँ के लोग इसे बहुत चाव से खाते हैं। इसलिए आज हम आपको, अगर आपको मटन पसंद है तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा। जानते हैं हम मटन रस्सा और मटन सुक्का की रेसिपी। सबसे पहले हमें कुकर लेना है। कुकर को गर्म होते ही हमें उसमें ऑयल डालना है। ऑयल हमें दो चम्मच डालना है, हमें ऑयल ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि मटन को ही ऑयल छुटता है। उसके बाद हम उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद हमें उसमें हल्दी डालकर मटन डाल देना है। इस तरह से हमें मटन और पानी ऐड करना है। पानी भी ज़रूरत के अनुसार डालना है। मटन हमने पहले से ही साफ़ करके रखा था। अब हम स्वाद अनुसार उसमें नमक डालेंगे और हमें अच्छे से पानी उसमें ऐड करके हमें उसको पकने के रख देना है। चिकन से मटन को थोड़ा देर लगता है पकने में। चिकन को दो सीटियाँ लगती है और मटन को तीन सीटियाँ लगती है। अब हम कुकर का ढक्कन रख देंगे। आप देख सकते हो हमारा बहुत ही बढ़िया मटन पक गया है और बहुत ही सॉफ्ट पर हो चुका है। अब हम देखते हैं मटन रस्सा बनाने की रेसिपी। अब हमने पीस मटन के पीस निकाले और एक बर्तन में सूप रख दिया है, उसका रसा बनाना है। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में हमें सब ड्राई मसाला डालना है, मतलब कि लवंग, दालचीनी, प्याज, हमें अच्छे से उनको भून लेना है और हमें लाल मिर्च भी उसमें, तेज़पत्ता उसमें ऐड करके अच्छे से भून लेना है। उसके बाद भूनने के बाद हमें यहाँ पे तिल, प्याज और कोकोनट थोड़ा सा ब्राउन करके लिया है। लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा और अदरक लहसुन और थोड़ा हरा धनिया इसमें हमने ऐड किया है। ये सब सामग्री की हमें रस्सा बनाने के लिए और सूखा मटन बनाने के लिए ज़रूरत लगेगी। हम यहाँ पे कोकोनट का पाउडर जो रहता है वो यूज़ कर रहे हैं। अगर आपके पास गीला या सूखा नारियल हो तो आप उसको कद्दूकस कर ले सकते हैं। गरम मसाला हमने यहाँ पे ऐड नहीं किया है। गरम मसाला हम ऊपर से ऐड करेंगे, जब हम mutton masala बनाएंगे तब ऐड करेंगे। अब हमें मिक्सी का जार लेना है। मिक्सी के जार में एक एक करके सब सामग्री हमें उसमें ऐड करनी है। इस तरह से हमें एक एक करके उसमें सामग्री ऐड करनी है। जब हम ये सामग्री ग्राइंड करेंगे तब हम उसमें हल्का सा थोड़ा नमक डालेंगे। नमक डालने से क्या होता है, हमारा जो मसाला होता है वो बारीकी से पीसा जाता है और उसमें हम जब ग्रेवी बनाते हैं तब ऑयल भी अच्छे से छुटता है। इस तरह हमें सारा मसाला डाल देना है और मिक्सी के जार में हमें थोड़ा पानी डाल के पीस लेना है। हमें ये मसाला ग्रेवी के लिए चाहिए और सूखा बनाने के लिए भी चाहिए, तो हमें उसको बहुत पतला नहीं बनाना है।
मटन का स्वाद तीखा और मसालेदार होता है। इसमें एक तरी होती है जिसे आप राइस, रोटी या नान के साथ खा सकते हो और सबको खिला सकते हो। एक सब मनपसंद डिश है। अब हम एक कढ़ाई में ऑयल डाल के हमें उसमें मसाला डालना है। हमने गैस का धीम स्लो रखा है। अगर आपने गैस फास्ट कर दिया तो मसाला जल सकता है। आप देख सकते हो इस तरह से हमें मसाले को तेल छूटने तक पकाना है और भून लेना है। कोई भी ग्रेवी का मसाला अच्छे से भूनने से उसका स्वाद बढ़ जाता है। आप देख सकते हो हमारा मटन का ग्रेवी का जो मसाला है वो अच्छे से भून चुका है और ऑयल भी छूट चुका है। अब हमें स्वाद अनुसार उसमें नमक डालना है। याद रखना, हमने मटन जब पकाया था तब उसमें भी हमने नमक डाला था। अब दूसरी तरफ हमने मटन का जो सूप रखा था, जो हमने एक बर्तन में रख रखा था, उसको हम गरम करेंगे और उसमें हमें, हमने जो मसाला तैयार कर, किया है वो हम उसमें ऐड करेंगे। इस तरह से हमें ज़रूरत के अनुसार जितना हमें पतला चाहिए या गाढ़ा चाहिए उस तरह, उस, उस हिसाब से हमें उसको डालना है, मसाले को उसमें ऐड करना है। मटन की तरी बहुत ही लाजवाब लगती है, आप एक बार बना के देखना, बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हमने जो पीस निकाले थे मटन के वो हम ग्रेवी में ऐड करेंगे और उसको अच्छी तरह से भून लेंगे। महाराष्ट्र में ये डिश बहुत ही पसंद किया जाता है। mattonsukhha और मटन रस्सा कोल्हापुर में बहुत ही फेमस है, इसलिए लोग कोल्हापुर मटन रस्सा और mattonsukhha खाने के लिए जाते हैं। अब हमें मटन को अच्छे से पकने देना है। हमने कहा था आपको कि ऊपर से गरम मसाला डालना है, तो इस तरह से हमने अभी गरम मसाला ऐड कर दिया। गरम मसाला ऊपर से डालने से उसका स्वाद भी बढ़ जाता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अब है ये हम साइड को तेल छूटने तक पकने देंगे। आपने देखा हमारा जो हमने रस्सा बनाया था मटन का सूप का, उसमें हमने मसाला डाला था, वो ग्रेवी भी बहुत ही, रस्सा बहुत ही अच्छा बन चुका है और उसको तरी भी आ चुकी है। इस तरह से तरी आना चाहिए। इसको हम थोड़ी देर और पकने के लिए छोड़ देंगे। आप ये सूप ऐसे भी पी सकते हो। हमने दूसरी तरफ mattonsukhha बनाने के लिए रखा था, वो भी बहुत ही टेस्टी बन गया है और उसमें तेल भी छूट चुका है। हमने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। और दूसरी तरफ हमारा मटन रस्सा भी रेडी है। तो आपको कैसी लगी रेसिपी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा। मटन रस्सा में सबसे खास विशेषता इसका स्वाद और इसमें डाले गए मिश्रण के गुण होते हैं। मटन रस्सा में एक तरी होती है जिसको आप राइस, रोटी या नान के साथ खा सकते हो और सभी को खिला भी सकते हो। यह सभी की मनपसंद डिश है। अगर आपको रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।